खुटे इनसान के सबसे करीबी और सबसे वफदार जानवर होते हैं जिने घरों में सबसे ज्यादा पाला जाता है इनमें वफदारी कूट-कूट-करभारी होती है और समय आने पर ये अपने मालिक के लिए जान भी देने को त्यार रहते हैं कुटो की दोसों से भी अधीक मान्यता प्राप्त नसले हैं जिन में से कुछ बेहत शांत, प्यारे और चंचल होते हैं तो कुछ बेहत खुंखार और आक्रामक स्वभाव के होते हैं जिने सभी लोग अपने घरों में नहीं पाल सके दोस्तों गेट रेड़ी फेक्ट्स के एक अध्य तक बनी रहेगा साथ ही अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द ही सब्सक्राइब कर लिजी ताकि आगे आने वाली किसी थी वीडियो का नोटिफिकेशन आप से मिसना हो जब लोग डरावने कुट्टे के बारे में बात करते हैं तो आमतोर पर एक डावर्मैन की चवीश सामने आती है मध्यमाकार की चमकदार कोड़ वाले डावर्मैन पिंसर को लुईस डावर्मैन नामक व्यक्ठी द्वारा ब्रैड किया गया था 40-45 किलोगराम वजन और 30 इंच की लंबाई वाले डावर्मैन पिंसर का आकार और इनकी ताकत इन्हें दुनिया के सबसे खतरनाख कुट्टों में से एक बनाती है जब इनके मालिक की सुरक्षा की बात आती है तो ये कुट्टे बेहद आकरामक हो जाते हैं डोबर्मैन पिंसर की वफ़दारी इसे इतना खतरनाख लेकिन साथ ही इतना प्यारा बनाती है जरासा खतरा महसूस होने पर ये किसी पर भी हमला करने को तयार रहते हैं इसलिए इन्हें 16 राजियों में बैन कर दिया गया है इसके पास अच्छी खासी ताकत होने के कारण इस नसल के कुट्टों को जल्दी ट्रेन करना बहुल जरूरी होता है ताकि ये किसी भी व्यक्ति या जानवर के खिलाफ अपनी शक्ति का दुरुप योग ना करें डोबर मैन पिंसेस को अपनी आकरामक्ता को नियंतरित करने के लिए मजबूत नितरित्व की आवशक्ता होती है नमर फॉर वॉल्फ हाइब्रिड्स वॉल्फ हाइब्रिड कुट्टे और भेडिये के क्रोस ब्रीडिंग से उत्पन प्रजाती है इस मिश्रन के कुछ कुट्टों में कभी-कभी भेडिये की विशेश्यताई अधिक होती है तो कभी-कभी कुट्टे के गुण अधिक पाय जाते हैं आपको बता दे कि दिखने में जितने खतरनाग ये कुट्टे दिखाई देते हैं असल में ये उससे कहीं ज्यादा खतरनाक होते हैं। ये कुट्टे बहुत कुछ सैल होते हैं और बातों बातों में भड़क जाते हैं। इसलिए यूरोप के कई देसों ने इन कुट्टों के पालने पर पाबंदी लगा रखी है। यह नसल इतनी खतरनाक होती है कि इस नसल के कुत्ते कभी भी किसी पर भी अटेक कर सकते हैं यह अपने मालिक और अन्य लोगों के लिए भी खत्रा पैदा कर सकते हैं इन कुत्तों के स्वभा पर कभी भी भरोसा नहीं किया जा सकता है ट्रेनिंग के बाद भी अपने मालिक और अंजान लोगों पर हमला कर सकते हैं इस नस द्वारा 378 हमले दर्ज किये गए हैं जिन में से जोदा बहुत ही खातक हैं आकडों के मताबिक 1989 से लिकर 1966 तक कुट्टों के काटने से होने वाली सभी मोतों में से 7 प्रतीशत मोतों के लिए केवली यही जिम्मिदार थे इनका वजन 36 किलोग्राम से लिकर 60 किलोग्राम तक हो पिटबूल को कौन नहीं जानता पिटबूल अमरीका का सबसे आक्रामग और बेहद खोंखार कुट्टा माना जाता है और यह अमरीकी बुल्डोग प्रचाती से संबंदिख है अमरीका के लोग इस नसल के कुट्टों को ज्यादा पसंद करते हैं आपको बता दे कि अगर कि एक बार इस कुट्टे के जबड़े में कोई फस जाए तब फिर इसका जबड़ा खुलवाना नामकीन है इसका उप्योग अधिकतर खूनी खेलों के लिए किया जाता है यह अजनवियों के साथ साथ अपने मालिक के लिए भी जानलेवा साबित हुआ है विसे इस रूप से जब ये ठीक से ट्रेन और सोशलाइज नहीं होते हैं येतने खतरनाक हैं कि दुनिया भर के कई देसों ने इन कुट्टों को पालने पर बैन लगा दिया है लेकिन ये अभी भी अमरीका के अलावा कुछ अन्य देसों में पाले जाते हैं इनकी आकरामकता को रोकने के लि वजन करीब 40 किलोगराम तक होता है लेकिन इंगलेंड के न्यू हैमशायर में एक ऐसा पिटबुल है जिसका वजन लगभग 180 किलोगराम है नमबर डू कोकेजियन सैफर्ड यह एक द्रिन इच्छा सकती वाला निडर और वफदार रक्ष कुता है जो ज़्यादातर सैना द्वारा संपत्ती की रक्षा और जिलो की सुरक्षा में ही रहता है कोकेजियन सैफर्ड को आप हलके में नहीं ले सकते यह बहुत ही आक्रामग और शुरक्षा देने वाला पुकता है यह इतने खत्रनाक होते हैं कि किसी भी अंजान व्यक्ति पर हमला कर सकते हैं लेकिन अपने मालिक के साथ यह उतने ही विनम्र भी होते हैं इन कुक्तो की उत्पत्ती रूस में हुई थी और पुराने जमाने में लोग भेडियो से अपने भेड भक्रियों की रक्षा के लिए इनका उप्योग करते थे तो वहीं आज लोग इन्हें अपना परिवार तथा अपनी संपत्ती बचाने के लिए इस्तमाल करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं इनका आकार काफी बड़ा होता है इनकी उचाई लगभग 45 इंच होती है और इनका वजन 40 से लेकर 80 किलोग्राम तक होता है नमबर वन तिबेतियन मस्टीफ धरती पर मौझूद सबसे बड़ी कुट्टे की प्रजाती है इस विसाल कुट्टे ने तिबबत से अमरीका के लिए अपना रास्त अबनाया तिबबत में मुख्यरूप से यह भेडियों, तींद्वों और भालू जैसे सिकारियों से भेडों की रक्षा करता था दुनिया में सबसे खास इस कुट्टे की आकार को देखकर अच्छे से अच्छा इनसान भी डर जाता है यह बहुत ही कुछ सेल स्वभाव का होता है तिबेतिन मस्टिफ एक बार भड़कने पर सांथ होने का नाम नहीं लेता और ऐसा होने पर अपनी विशाल सकती और आकरामक्ता से किसी को भी मार सकता है तिबद में इसकी आकरामक्ता के कारण इसे टाइड डोग कहा जाता है और लोग इसे चैन से बांध कर रखते हैं इसका आकार देख कर तो आपको पता चल ही गया होगा यह कितना खतरनाग हो सकता है तिबेतिन मस्टिफ का वजन 50 किलोगराम से लेकर 90 किलोगराम और इसकी उच्छाई 2.5 वीट से लेकर 4.5 वीट तक होती है इनकी उमर 12 साल से 14 साल तक होती है नोसी की कुट्टे के मालिक लिए तिबेतिन मस्टिफ बिलकुल भी अच्छावी कल्प नहीं है इसे किसी ऐसे व्यक्ति की आवश्रक्ता है जो इसे लगातार प्रेशिक्शन के साथ मारगदर्शन कर सके और इसके साथ कभी भी बल्या करूरतान ना करेड़ी इस कुटे की एक और खास बात यह है कि यह दुनिया का सबसे महगा कुटा है और इस नसल के बच्चों की कीमत लाखों में है दोस्तों उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी आपको इन मेंसे कौन सा कुटा सबसे ज्यादा खतरनाक लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको इससे कुछ नया जानने या सीखने को मिला हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए साथ ही अगर ऐसे ही रोचक वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सबस्क्राइब भी कर लीजिए तो मिलते हैं ऐसे ही एक और मज़िदार वीडियो के साथ तब तक देखते रहे गेट रेडि फैक्ट्स धन्यवाद